Hello everyone, this is Kishan Singh Rathore. आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन के लिए यहाँ पर आए। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन Fix Prepositions के क्वेश्चंस करेंगे। आपको पता है fix preposition है one of the most important topics in CDS examination, क्योंकि Fix Prepositions या preposition के क्वेश्चन एरर में हो सकते हैं, सेंटेंस कंप्लीशन यानी फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन पूछते हैं, क्लॉज टेस्ट में क्वेश्चन पूछते हैं, और लास्ट सीडीएस में तो पूरा का पूरा एक अलग से इसका पोर्शन था जो कि था फिक्स prepositions एंड डिटर्मिनर्स का, जिसमें दस क्वेश्चन आए थे। तो वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए ये preposition का क्वेश्चन, ठीक है। तो इसको हम पढ़ लेते हैं डिटेल में, जो अच्छे जो इंपॉर्टेंट Prepositions एग्जाम में आ सकते हैं उसके लिए हम बात करते हैं। तो पहले मैं किशन सिंह राठौड़ आपको English grammar और कॉम्प्रहेंशन पढ़ा रहा हूं दोस्तों। Crack CDS AFCAT CAPF with India's largest learning platform, Bharat के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म के साथ जुड़कर आप क्रैक कर सकते हैं अपना एग्जामिनेशन। जिसने अभी तक प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है दोस्तों, प्लस का सब्सक्रिप्शन जल्दी से ले लेना। यहाँ पे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि आप देख सकते हैं। डेली लाइव क्लास होती है, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं यहाँ पर, यानी कि आपके एग्जाम में क्या चीजें आने वाली है, कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं, उसको ध्यान में रखते हुए, आपके syllabus को ध्यान में रखते हुए कोर्सेज बनाते हैं इंडिया के बेस्ट और मोस्ट एक्सपीरियंस्ड Educators. उसके बाद latest live test and quizzes हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ से आपकी प्रैक्टिस होती है। नेक्स्ट है अनलिमिटेड एक्सेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अनलिमिटेड एक्सेस का मतलब एक बार जब आप प्लस का सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं तो उस ड्यूरेशन के दौरान, यानी कि आपने अगर सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लिया है तो इस सिक्स मंथ्स में जितने भी कोर्सेज चल रहे हैं वो सारे के सारे आप एक्सेस कर सकते हैं, सभी एजुकेटर्स के, एक से ज्यादा एजुकेटर्स। इसमें कोई लिमिटेशन नहीं होती है दोस्तों, ये आप लाइव भी ले सकते हैं और रिकॉर्डेड भी ले सकते हैं, ठीक है। कितने भी क्लासेस आप उस ड्यूरेशन के दौरान ले सकते हैं। चलिए, अनअकैडमी का लर्निंग ऐप जिसके पास नहीं है जल्दी से इंस्टॉल कर लो, क्योंकि बहुत ही बेनिफिशियल है। क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं? सबसे पहले आपको मिलती है फ्री लाइव क्लासेस, यानी ऐसी क्लासेस, लाइव क्लासेस एप्लीकेशन के ऊपर जो सभी के लिए फ्री होती है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बहुत सारे सब्सक्रिप्शन थे, तो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, फ्री क्लास भी ले सकते हो। तो आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप जल्दी से इंस्टॉल कर लो अपने मोबाइल में। मेरी भी रोज क्लास होती है। नेक्स्ट, अब फ्री कंटेंट को आपको कैसे अनलॉक करना है, कैसे फ्री क्लासेस लेंगे, तो इसमें स्टेप्स बताए मैं। सबसे पहले अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लो, डाउनलोड कर लो। उसके बाद में आप लॉग इन करो अपने मोबाइल नंबर और मेल आईडी के साथ। नेक्स्ट स्टेप में आपको मेन्यू बटन पे प्रेस करना है, वहां पे आपको स्पेशल या फ्री क्लास के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा। मेन्यू बटन, तीन बटन होंगे लेफ्ट में, टॉप लेफ्ट कॉर्नर में, वहां पर आपको स्पेशल या फ्री क्लास के नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद आपको चाहिए इनवाइट कोड, तो आप मेरा इनवाइट कोड यूज कर सकते हैं दोस्तों, R A T H O R E one zero, Rathore ten is my referral invite code. इसका यूज करने से आप किसी भी लाइव क्लास को अवेल कर सकते हैं, ठीक है। ये सब स्टेप्स हैं, इससे आप ज्वाइन करेंगे क्विज और क्विज देंगे, प्रैक्टिस करेंगे, बहुत शानदार। उसके बाद टेलीग्राम ऐप हमारा है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक तो यही लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, वाईफाई स्टडी Defence exams, या आप इस चैनल को सब टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं, इसको ऐड कर सकते हैं, वाईफाई शौर्य आर्मी गवर्नमेंट। यहाँ पे सभी एजुकेटर की क्लास के नोटिफिकेशंस होते हैं, मेरी भी क्लास के सारे नोटिफिकेशंस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स भी यहाँ पर अवेलेबल हो जाती है दोस्तों, ठीक है। चलो, ये हमारी जो सब्सक्रिप्शन की प्राइस है 24 मंथ्स की 14,080 रुपीज, 12 मंथ्स की 9,680 रुपीज, 6 मंथ्स की 7,920 रुपीज है। इन सारी जो सब्सक्रिप्शन प्राइस है इनमें 10% डिस्काउंट के लिए अगेन आप यही कोड यूज कर सकते हैं, चाहे तो R A T H O R E one zero, Rathore ten is my referral code. इससे आपको 10% का डिस्काउंट किसी भी फीस में मिल जाएगा, यानी जो 14,080 का था अब वो 10% डिस्काउंट के बाद 12,672 रुपीज का आपको हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए ये प्लस के बैच के बारे में है, प्लस का बैच जो चल रहा है। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास, वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहले तो इस क्वेश्चन में आंसर देंगे, he was junior dash me in college and we have been friends since then. ठीक है दोस्तों, ये एक इन इसमें एक्स्ट्रा आ गया तो उसको मैंने हटा दिया। चलिए आंसर करेंगे, very easy but very important question, क्योंकि ये जो लैटिन एडजेक्टिव से रिलेटेड क्वेश्चन है ये एग्जाम में आपको कहीं ना कहीं देखने को जरूर मिलता है, तो हम याद कर लेंगे दोस्तों। सीनियर, जूनियर, प्रायर, पोस्टेरियर, ठीक है, सुपीरियर, इंफीरियर, ये जितने भी हमारे लैटिन एडजेक्टिव्स हैं, senior, junior, prior, posterior, inferior, superior, major, minor, interior, exterior, ठीक है, इसके अलावा प्रेफर और प्रेफरेबल, ये जितने भी लैटिन एडजेक्टिव हैं इन सब के साथ हमेशा preposition टू का यूज होगा। हमेशा कौन सा preposition यूज होगा? टू यूज होगा। तो यहां पर हमको पता है हमारा आंसर होना चाहिए to. He was junior to me, senior to me, prior to that event, posterior to that event, इन सब के साथ हमेशा preposition टू का यूज होता है। ये बात हमेशा याद रखें, यहां से क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट बनता है। आ जाओ अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ये सारी चीजें नोट करते जाओ जो भी एक्स्ट्रा लिख रहे हैं, यहां से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए next question, regular exercise is conducive dash health. तो भैया कंड्यूसिव के साथ कौन सा preposition होना चाहिए? इन, टू, फॉर या ऑफ? वेरी गुड, आंसर करेंगे, शाबाश। देखो helpful, conducive, beneficial, इन सब का मतलब है लाभदायक होना या सहायक होना, यही मतलब है, ठीक है ना। इनके साथ preposition टू का यूज होता है। किसी चीज में सहायक हो तो, किसी व्यक्ति के लिए सहायक हो तो हम फॉर का यूज कर सकते हैं, it will be helpful for you, है, ये हो सकता है। लेकिन किसी चीज में अगर सहायक हो तो हमको हमेशा टू का यूज करना है। तो your answer should be B. Conducive to का मतलब हेल्थ के लिए सहायक होगा, अच्छा होगा, बेहतर होगा, ठीक है। तो कंड्यूसिव टू, हेल्पफुल टू और बेनिफिशियल टू आप लिख लेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन यहां से मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेरी गुड। देखो एक ही क्वेश्चन के साथ बहुत सारे preposition एक साथ याद करने से आपको बहुत सारे preposition याद रहेंगे। अलग अलग सबको पढ़ोगे, बेनिफिशियल टू एक बार पढ़ लिया, फिर एक बार कहीं पर कंड्यूसिव टू पढ़ लिया, ऐसे करने से याद करने में थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। हम कोशिश ये करेंगे कि fix preposition को हम पेयर बना के याद करें, यानी कि एक जैसे preposition को सबको एक जगह लिखें तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको याद लंबे समय तक रहेगा और बहुत सारे वर्ड्स याद हो जाएंगे। तो इसलिए ये क्लास है, सारा लिखते जाना। Are you accustomed dash the humidity here, answer करेंगे ऑफ, टू, विथ या इन, कौन सा preposition होना चाहिए अकस्टम्ड के साथ। तो दोस्तों अकस्टम्ड का मीनिंग होता है किसी भी चीज के अनुसार अपने आप को ढालना, ठीक है। ये यहां पर एक्चुअली एडजेक्टिव का काम करता है। इस अकस्टम्ड के साथ हमेशा टू का यूज होता है। बहुत सारे रूल एक साथ पढ़ लो। देखो कुछ हमारे फ्रेजेस होते हैं टू से बने हुए, जैसे look forward to. Look forward to का मतलब होता है किसी चीज का उत्सुकता से इंतजार करना। With view to, addicted to, आप सब जानते हैं एडिक्टेड टू का क्या मतलब होता है। फिर ये हमारा अकस्टम्ड टू हो ही गया। Used to, prone to, given to, taken to, ये सारे के सारे टू से रिलेटेड फ्रेजेस हैं, याद करना। इन सब के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज नहीं करते हैं, बल्कि जनरली हम इन सब के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी यानी जेरेंड का यूज करते हैं, ध्यान रखना।
इन सब के बाद किसका यूज होता है? सामान्यतः हम देखते हैं टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, लेकिन इन सब के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं होगी, जेरंड होगा। यहां से एग्जाम में एरर का क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखना। तो are you accustomed to the humidity here, यानी यहां पर जो ह्यूमिडिटी है क्या उसके अनुसार ढल चुके हो, ये पूछना चाह रहा है सेंटेंस, ठीक है। तो ये सारे के सारे टू वाले फ्रेजेस जो हमारे एग्जाम में पूछते हैं इनको याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन करा रहा हूं। Very good. When I went his home I found him absorbed dash studies. जब मैं उसके घर गया तो मैंने उसको स्टडी में एब्जॉर्ब्ड पाया। कौन सा preposition यूज होना चाहिए? Very good. With, into, at या इन। तो यहां पर तीन चार वर्ड एक साथ फिर से याद करेंगे, कैसे? देखो, एनग्रोस्ड, एब्जॉर्ब्ड, सोक और <coughs> सॉरी, ठीक है, ये क्या होता है? किसी भी काम में तल्लीन होना। सोक मतलब बहुत ज्यादा भीगा हुआ भी होता है, किसी चीज में भीगा हुआ होना। एब्जॉर्ब्ड इन और एनग्रोस्ड इन, इनका मतलब क्या होता है? एब्जॉर्ब्ड के साथ में इन आता है, एनग्रोस्ड के साथ में इन होता है, यानी किसी काम में डूबे हुए होना, किसी काम को करने में बहुत ही ज्यादा पैशनेटली उस काम को करना है ना। इन सब के साथ हम किसका यूज करते हैं? एनग्रोस्ड के साथ, एब्जॉर्ब्ड के साथ और सोक्ड के साथ इन का यूज करते हैं। अब देखो यहां पर क्वेश्चन और एग्जाम में इंपॉर्टेंट बनते हैं। अकम्प्लाइस, इंडल्ज। देखो अकम्प्लाइस होता है पार्टनर इन क्राइम, यानी कि बुरे काम में किसी आदमी का साथ देना, काम करना। इंडल्ज लिप्त होना, ये दोनों नेगेटिव में यूज होते हैं, नेगेटिव चीज में यूज होते हैं, नेगेटिव काम में यूज होते हैं, बुरे काम में यूज होते हैं। लेकिन इनका मतलब भी होता है किसी का साथ देना, किसी काम में ये काम करना। इनके साथ में भी preposition हमेशा होता है in. Accomplice in, indulge in, engrossed in, absorbed in, soaked in. तो इन सब के साथ preposition तो इन होगा। सबका मतलब मैंने क्लियर बता दिया। अगर आपके फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन आ जाए तो ध्यान रखना है, अकम्प्लाइस और इंडल्ज नेगेटिव होता है, एनग्रोस्ड, एब्जॉर्ब्ड और सोक पॉजिटिव होता है। एनग्रोस्ड इन का क्वेश्चन आपके सीडीएस में एक बार आ चुका है। तो एनग्रोस्ड के साथ कौन होता है? इन होता है। आपका आंसर हो जाएगा डी। ये पूरा का पूरा नोट करते जाओ साथ में, यहां से क्वेश्चन एग्जाम में मिलेंगे आपको। चलिए वेरी गुड, यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट बात आई है, अभी पढ़ाता हूं मैं आपको। I am grateful dash everything you have done and I am also grateful dash you, grateful dash you for helping me with money. तो आप मुझे बताइए पहले और दूसरे में कौन सा सूटेबल ऑप्शन आंसर होना चाहिए? To for, of to, for towards या फॉर टू? जल्दी से, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अब देखो भैया, अगर हम पेयर बना के याद करेंगे तो इस ग्रेटफुल के अलावा भी बहुत सारे वर्ड्स हमको याद हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं देखो, हाँ ठीक है, नेक्स्ट पेज पे लिखा देता हूं ताकि अच्छे से लिख पाओ। ग्रेटफुल, थैंकफुल, ऑब्लाइज्ड और इनडेटेड, चारों एक दूसरे के सिनोनिम ही हैं। ये चारों ही एडजेक्टिव हैं, चारों ही एडजेक्टिव हैं, ठीक है। ग्रेटफुल, थैंकफुल, ऑब्लाइज्ड और इनडेटेड चारों ही एडजेक्टिव है, जिनका मतलब होता है कृतज्ञ होना या किसी का आभारी होना। जब हम किसी को thanks given करते हैं, कोई हम पे बहुत हमारी हेल्प कर देता है, तो हम उसके प्रति क्या थैंकफुल हो जाते हैं, ग्रेटफुल हो जाते हैं, इनडेटेड, ऑब्लाइज्ड हो जाते हैं। तो इन चारों का सेम मीनिंग हो गया। अब सेम मीनिंग है, इनके साथ दो तरीके से preposition का यूज होगा, ध्यान से समझो। अगर किसी बात के लिए ऑब्लाइज्ड है या किसी बात के लिए आभार हम प्रकट करते हैं तो फॉर का यूज होगा, फॉर एनीथिंग। किसी बात के लिए अगर आप थैंकफुल, ग्रेटफुल, ऑब्लाइज्ड या इंडेटेड हो तो। और अगर किसी पर्सन का यूज हो रहा है, किसी पर्सन के लिए यूज कर रहे हैं तो टू का यूज होगा। वेरी इजी, दोनों कंफ्यूजन क्लियर कर लो, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना होती है। चारों का सेम मीनिंग, अगर किसी बात के लिए कर रहे हैं तो एनीथिंग के लिए फॉर हो जाएगा, किसी पर्सन के लिए कर रहे हैं तो टू हो जाएगा। जैसे I am thankful, adjective है ये, to you for your help. देखो पर्सन की बात हो रही है तो टू आ जाएगा, और अगर हेल्प की बात हो रही है तो फॉर आ जाएगा। वेरी इजी है, बहुत आसान से आप इसको कर सकते हैं। पीछे क्वेश्चन में देख लेते हैं। I am grateful to everything. देखो किसी बात पे है, किसी थिंग पे है, किसी चीज के लिए ग्रेटफुल है, तो कौन आना चाहिए? फॉर आना चाहिए।
You have done and I am also grateful dash you. You क्या है? पर्सन है, तो पर्सन के लिए यहां पर कौन होना चाहिए? टू होना चाहिए। हेंस हमारा आंसर हो जाएगा फोर और टू, यानी कि D option is your answer. याद कर लेना, क्वेश्चन पक्का मिलता है। हर एक चीज क्लियर करेंगे, कब फॉर आना चाहिए, कब टू आना चाहिए, किन किन के साथ आना चाहिए, एक साथ सीक्वेंस बना के याद करो। ठीक है भैया, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट है, सेम टू सेम ही है। Everyone in this world is accountable to God dash his action. Very good. यहां से बात सुनो, आंसरेबल, अकाउंटेबल, रेस्पॉन्सिबल, इन तीनों का मतलब होता है जवाबदेह होना या जिम्मेदार होना, किसी बात के लिए जिम्मेदार होना या किसी पर्सन के प्रति जिम्मेदार होना। तीनों का सेम मीनिंग है, तीनों ही एडजेक्टिव है, तीनों के साथ सेम प्रकार से preposition चलता है, जैसे पीछे हमने देखा था रेस्पॉन्सिबल, आंसरेबल, अकाउंटेबल टू या फॉर। ठीक है, टू कब आता है? जब हम पर्सन की बात करते हैं। फॉर कब आता है? जब हम किसी बात के लिए अकाउंटेबल होते हैं। जैसे कि तुम्हारे नुकसान के लिए मैं तुम्हारे प्रति जिम्मेदार हूं, ऐसा किसी ने कहा है, तो हम कैसे लिखेंगे उस सेंटेंस को English में? I am responsible to you for your loss. ठीक है, इस तरीके से सेंटेंस चलता है। Everyone in this world is accountable to God. जब आप पर्सन की बात करेंगे, ध्यान रखना सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं इसलिए गॉड को पर्सन ही मानेंगे। ठीक है, चलो, तो पर्सन की बात कर रहे हैं, टू का यूज हो जाएगा। एक्शन की बात कर रहे हैं, फॉर का यूज हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा फॉर बी। तीनों को एक साथ याद करो और कंफ्यूजन दूर करो। ठीक है, फॉर कब आता है, टू कब आता है, शाबाश। Next question, very good, answer करेंगे भैया। She was remarkably accomplished dash singing and dancing. Good question. इसके बहुत सारे सिनोनिम भी एग्जाम में होते हैं। इन होगा, एट होगा, फॉर होगा या ऑफ होगा। ध्यान से सुनो, पहले तो अकम्प्लिश्ड का मीनिंग क्या होता है? अकम्प्लिश्ड का मतलब होता है किसी चीज में एफिशिएंट होना, प्रोफिशिएंट, एड्रॉइट, डेक्स्ट्रस, ये यानी किसी बात में निपुण होना, ठीक है, किसी काम में बहुत अच्छा होना। तो अकम्प्लिश्ड का मतलब होता है एक स्थायी, एक बहुत ही निपुण, दक्ष कलाकार, ठीक है, दक्ष सिंगर और डांसर है, ठीक है, सिंगिंग एंड डांसिंग। याद रखो अकम्प्लिश्ड के सिनोनिम सबसे पहले, अकम्प्लिश्ड का मतलब एफिशिएंट हो सकता है, एफिशिएंट का मतलब भी कुशल होता है, प्रोफिशिएंट हो सकता है, ठीक है, डेक्स्ट्रस का मतलब हो सकता है, डेक्स्ट्रस हो सकता है, ठीक, इसके अलावा एड्रॉइड हो सकता है, ठीक है, या फिर हो सकता है हमारा अडेप्ट, ADEPT, याद रखना ये क्वेश्चन बहुत आता है, अडॉप्ट, अडेप्ट, ADAPT वाला अडेप्ट, तो ये सारे के सारे याद रखना, अडेप्ट, ADP, EPT, इन सब का मतलब होता है किसी काम में अच्छा होना, दक्ष होना, कुशल होना, कुशल होना। इन सब के साथ हमेशा preposition इन का यूज होगा। कौन सा preposition यूज होगा दोस्तों? इन का यूज होगा, in. Proficient in doing something, efficient in doing something, है ना, इन डूइंग समथिंग, कोई काम करने में अच्छा। Got it? एक और बात है, यहां से हमारे पास में एक preposition, एक वर्ड और एडजेक्टिव बन सकता है, गुड। गुड का मतलब भी होता है किसी काम में अच्छा होना, लेकिन गुड के साथ इन नहीं होगा, गुड के साथ हमेशा एट होगा। इस बात को याद रख लेना। किसी सब्जेक्ट में अच्छा होते हैं, he is good in English, बोलने में बड़ा अच्छा लग रहा है, English में अच्छा है, गुड इन English, याद रखना गुड इन गलत होगा, गुड एट होना चाहिए, ठीक है। तो गुड एट होता है, गुड एट बैड एट, लेकिन एफिशिएंट, प्रोफिशिएंट, डेक्स्ट्रस, इन सब के साथ में कौन हो जाएगा? इन हो जाएगा। ए इज योर आंसर. सारी बातें, कंफ्यूजन पूरा दूर कर लेना, इन्हीं में से एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे। सारे preposition करवा दूंगा स्टेप बाय स्टेप, लेकिन अच्छा क्या होगा सीक्वेंस में याद रखो, ताकि मैं जो याद करा रहा हूं वो याद रह सके, ठीक है, ठीक है। गुड एट लिखेंगे हम, अकम्प्लिश्ड इन लिखेंगे। चलिए next, Fate smiled dash him in all his ventures. Answer करेंगे, कंफ्यूज हो सकते हैं यहाँ पे, इसलिए ध्यान से करेंगे। अबाव, बिलो, ऑन या एट, कौन सा preposition आना चाहिए स्माइल के साथ? देखो दोस्तों, बिल्कुल आपके आंसर में जानता हूं ज्यादातर एट की तरफ जाएंगे, क्योंकि laugh at, smile at, laugh at किसी की तरफ देखकर या किसी पर हंसना, स्माइल एट किसी को देखकर मुस्कुराना या किसी पर मुस्कुराना, chuckle at, smirk at, scoff at, है ना। चलो ये सारे किसी ना किसी तरह की हंसी है। चकल एट का मतलब होता है मुंह दबा के या रोक के जब हम हंसी को दबाते हैं उसको कहते हैं। स्मर्क एट, स्कॉर्फ एट का मतलब होता है किसी पर हंसी उड़ाना, है ना, किसी का मजाक बनाना।
तो ये सारे जितने भी हंसने के जितने भी टाइप है, हम सब देख रहे हैं कि इनके साथ preposition एट का यूज हो रहा है। बिल्कुल लुक के साथ हमेशा एट का यूज होगा, स्माइल एट, चकल एट, ठीक है, स्मर्क एट, स्कॉफ एट, सबके साथ एफ का यूज, एट का यूज होता है। लेकिन इस सेंटेंस में एट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, ध्यान से सुनो एक बात। स्माइल एट का मतलब होता है मेहरबान होना, यहां हंसने से मतलब नहीं है, यहां पर मतलब है मेहरबान होना। अब देखो सेंटेंस क्या कह रहा है, फेट यानी कि भाग्य, स्माइल, सॉरी एट नहीं, इन है, ऑन है, स्माइल ऑन, ठीक है। स्माइल ऑन का मतलब होता है मेहरबान होना, मैं मैंने गलती से स्माइल एट लिख दिया था। तो फेट यानी भाग्य, smile at him in all his ventures, यानी उसके जितने भी काम हैं उस पर भाग्य उस पर मुस्कुराता है या मेहरबान होता है। क्या मीनिंग है यहां पर, भाग्य उसकी हेल्प करता है या उसको देखकर मुस्कुराता है। तो हम सब जानते हैं कि यहां पर मीनिंग मेहरबान होने का आ रहा है, तो स्माइल ऑन होना चाहिए, इसलिए our answer should be C. ध्यान से पढ़ना, कंफ्यूज नहीं होना है। स्माइल एट का मतलब जनरली जो हम लोग मुस्कुराते हैं कभी किसी को देखकर उसको स्माइल एट कहते हैं। स्माइल ऑन का मतलब होता है मेहरबान होना, हेल्पफुल होना किसी के लिए, इन सब के लिए। स्माइल के साथ किसका यूज हो जाएगा, ऑन का यूज हो जाएगा। भाग्य किसी को देखकर मुस्कुरा नहीं सकता है, मेहरबान होता है, तो इसलिए सी आंसर होना चाहिए। कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा बिल्कुल पूरी तरीके से ये लिखना, ताकि एग्जाम में भी कोई कंफ्यूजन ना रहे। बहुत कम है अगर इनको सीक्वेंस में पढ़ोगे, बहुत ज्यादा है अगर आप इनको बिना सीक्वेंस पढ़ोगे। चलिए ये एक फ्रेजल वर्ब का क्वेश्चन आ गया, इसका आंसर बी होना चाहिए, ठीक है। चलो, क्योंकि रन आउट ऑफ का मतलब होता है कमी होना, तो हम कह रहे हैं we have run out of sugar, run out of है ना, या इसके लिए हम लिख सकते हैं run short of, run short of, run out of, इसका मतलब होता है किसी चीज की कमी होना। फ्रेजल वर्ब का क्वेश्चन है, हमारा आंसर हो गया B. Very good. She insists dash eating fresh fruit every day. Insist का मतलब होता है किसी पर प्रभाव डालकर कोई बात कहना। तो यहां पर सिंपल सी बात है, इंसिस्ट के साथ, इंसिस्ट के साथ हमेशा ऑन का यूज होता है। preposition कौन होगा, इंसिस्ट ऑन। लेकिन अगर बाद में हमारे पास में कोई नाउन या जेरेंड है तो, कोई नाउन या जेरेंड है तो, यानी इस ऑन के बाद V one plus I N G लिखा है या फिर कोई नाउन लिखा है, तब हम इंसिस्ट के साथ ऑन का यूज करते हैं। ध्यान रखना, अगर कोई कंजंक्शन है या पूरा का पूरा सेंटेंस है तब कोई preposition नहीं आता है। जैसे अगर मैंने सेंटेंस लिखा she insisted that I should watch this movie. उसने इंसिस्ट किया कि मुझे ये मूवी देखनी चाहिए, बिल्कुल। यहां पर ऑन बिल्कुल मत लगाना, क्योंकि यहां पर that clause start हो रहा है, बाद में कोई नाउन या जेरेंड नहीं है, बल्कि एक पूरा का पूरा सेंटेंस लिखा हुआ है। That conjunction आ रहा है उसके लिए हमारे पास में, दैट यहां पर कंजंक्शन बन रहा है। ऐसे में ऑन का यूज करना बिल्कुल गलत हो जाएगा, एग्जाम में प्रश्न आ जाता है, इसलिए मैं ये आपको यहां पर पूरा क्लियर कर देता हूं। तो यहां पर हम देख सकते हैं ईटिंग लिखा है, gerund V one plus I N G, और ऐसे में इंसिस्ट के साथ कौन यूज होता है, ऑन यूज होता है, तो हमारा आंसर डी हो जाएगा। वेरी गुड, नेक्स्ट देख लेते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट था। अब नेक्स्ट मैं आपको कुछ ऐसे पेयर्स करवा देता हूं। हाँ, तो नेक्स्ट में हम कुछ ऐसे पेयर्स कर लेते हैं जो कि हमारे लिए एग्जाम में यहां पे कंफ्यूजन का मुद्दा हो सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो जो हमको एग्जाम में कंफ्यूज कर सकते हैं उसके लिए बात कर सकते हैं। देखो एंग्री के साथ कौन से preposition यूज हो सकते हैं, एंग्री और एनरेज दोनों का मतलब होता है गुस्सा करना। एंग्री का मतलब भी होता है किसी पर गुस्सा और एनरेज का मतलब भी गुस्सा होता है, ठीक है। जनरली एडजेक्टिव के रूप में यूज होते हैं ये। अब इस एंग्री और एनरेज के साथ याद रखना सेम टू सेम तरीके से दो preposition का यूज हो सकता है, या तो हम विथ का यूज कर सकते हैं या एट का यूज कर सकते हैं। विथ कब करेंगे, जब किसी पर्सन पर गुस्सा हो। I am angry with Suresh, I am angry with my coach, whatever. हालांकि होना नहीं चाहिए कोच पे एंग्री, लेकिन फिर भी एग्जाम्पल के लिए। एंग्री एट, किसी बात पर गुस्सा हो तो, किसी बात पे, उसके गलत डिसीजन पर मैं गुस्सा हूं तो I am angry at his bad decision और I am angry at his behaviour. किसी के बिहेवियर पे या किसी बात पर गुस्सा होने के लिए एट का यूज होता है। पर्सन लिखा हो तो विथ का यूज होगा। सेम टू सेम एनरेज के साथ भी चलता है, तो यहां पे भी कंफ्यूजन अगर कभी हो तो उसको दूर कर लेना। Next, same to same annoyed, same meaning होता है गुस्सा होना, और preposition भी सेम चलेगा। किसी बात पर गुस्सा हो तो एट का यूज कर लेना, अनॉयड हो, नाराज हो, है ना, इरिटेटेड हो, किसी व्यक्ति पर हो तो विथ का यूज होता है, सेम टू सेम है। फटाफट से याद करेंगे। देखो वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से क्वेश्चन आया हुआ है, क्योंकि यहां पर से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। देखो अगर मान लो अराइव का मतलब होता है कहीं पर पहुंचना, पर किसी देश में अगर पहुंचे हो तो भैया अराइव के साथ इन का यूज हो जाएगा, ठीक है। अराइव एट हम लिखते हैं किसी छोटी मोटी जगह, किसी छोटे शहर में पहुंचे। किसी डिसीजन पर पहुंचने के लिए भी अराइव एट का यूज होता है। कंक्लूजन यानी किसी निष्कर्ष पर, मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं, I have arrived at this conclusion, तब भी एट का यूज होगा, इन का यूज नहीं होगा। लेकिन अगर किसी कंट्री में आपने प्रवेश किया, किसी कंट्री के अंदर आप अराइव हुए हैं, तो उस केस में इन का यूज हो जाता है। अराइव इन America, USA, whatever. ये क्वेश्चन एग्जाम में मेरे को देखने को दिखा है, इसलिए मैंने यहां पर आपको ये कंफ्यूजन क्लियर कर दिया। ठीक है, आगे इसकी एक्सरसाइज भी करेंगे तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। अम्यूज एट, अम्यूज जनरली होता है मनोरंजन, खुशी के लिए, तो अम्यूज एट किसी का मजाक उड़ाना, और अम्यूज विथ कब लिखते हैं, जब किसी पर्सन से आप खुश हो, उससे मनोरंजित हो, तो आप लिखते हैं amuse with. Very very important, पंद्रह बच्चे स्टार लगा लो इसके, बहुत सारे स्टार लगा लो, क्योंकि यहां से एग्जाम में बार बार क्वेश्चन देखने को मिलता है। डाई के साथ, डाई का मतलब वर्ब है, डेथ हो जाना, इसके साथ बहुत सारे preposition होते हैं। देखो बेसिक सबसे पहले डाई ऑफ, हिंदी में कुछ भी मतलब निकले उससे हमको कोई मतलब नहीं है, लेकिन fix preposition है। अगर किसी बीमारी से डेथ हो जाए तो डाई ऑफ लिखना है, some disease, died of cancer, died of whatever, जिस भी बीमारी से अगर किसी की डेथ हो जाए तो उसके लिए लिखना है डाई ऑफ। इतनी बात क्लियर है। Die from a thing, die in harness, ये एक ईडियम है। डाई इन हार्नेस ये ईडियम है, इसका मतलब होता है, ये डायरेक्ट ईडियम भी पूछ सकते हैं, डाई इन हार्नेस इसका मतलब होता है डाई वाइल वर्किंग, यानी काम करते हुए, डाई वाइल वर्किंग, ठीक है, काम करते हुए कार्य स्थल पर, मतलब कोई आदमी अगर ऑफिस जाता है, ऑफिस में उसकी डेथ हो जाती है तो उसको डाई इन हार्नेस कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही कोई काम करते हुए भी डेथ हो जाए तो उसके लिए ईडियम है डाई इन हार्नेस। अब डाई फॉर अ कॉज, यानी किसी कारण के लिए, देश के लिए जान गंवाई तो डाइड फॉर, किसी कॉज के लिए, मान लो कोई आंदोलन कर रहे थे किसी अच्छे काम के लिए, अगर उसने अपनी जान गंवाई है तो डाई फॉर अ कॉज होता है, किसी कारण के लिए अपनी जान दे देना, die for. Die from a thing, generally natural disaster से जब डेथ हो जाती है तो, जैसे डाई फ्रॉम इलेक्ट्रिक शॉक, ठीक है, इलेक्ट्रिक शॉक से किसी की डेथ हो जाए तो उसके लिए डाई फ्रॉम लिखते हैं। तो डेफिनेट याद कर लेना, बीमारी के लिए डाई ऑफ होगा, किसी कारण के लिए डेथ हो जाए तो डाई ऑफ हो जाएगा। जनरली एक्सीडेंट में मौत हो जाने के लिए डाई इन का यूज करते हैं, डाई इन का यूज करते हैं एक्सीडेंट के लिए, ठीक है। डाई इन का यूज किसके लिए करते हैं, accident, killed in, died in, accident हो जाता है। फ्रॉम किसी नेचुरल चीज से किसी अचानक मृत्यु हो जाए तो डाई फ्रॉम का यूज करेंगे। डाई इन हार्नेस का मतलब हो जाता है, एक ईडियम है, कोई कॉज वॉज नहीं होता ना कोई कारण बताते हैं, इसमें कहते हैं कि वाइल वर्किंग, कार्य करते हुए किसी की डेथ हो गई। तो डाई से ये पांच preposition कोई भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, कंफ्यूज कभी भी नहीं होना है।
दोस्तों अगर आप इन चीजों को सीक्वेंस वाइज ऐसे याद करोगे तो आपके preposition के CDS में सात आठ क्वेश्चन कम से कम आ सकते हैं। एरर में आ सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स में आ सकता है, क्लॉज टेस्ट में आ सकता है, और अगर पिछली बार वाला रिपीट हुआ तो पांच क्वेश्चन तो सीधे सीधे वो अलग से एक पार्ट आएगा preposition एंड डिटरमिनर उसके अंदर आएगा। इतनी बात समझ में आ जानी चाहिए। अच्छा, चार पांच क्लास अगर आप लेंगे मेरी रेगुलर जिसमें मैं सीक्वेंस से पढ़ाऊंगा तो सारे preposition कवर भी हो जाएंगे, लेकिन याद रखना ये कंफ्यूजन जहां पे होता है ना वहां पे ज्यादा क्वेश्चन गलत होता है और वहां से ज्यादातर क्वेश्चन एग्जाम में उठता है। ठीक है, बेसिक तो preposition हम पढ़े लेंगे, इन द रूम कब होता है, इनटू द रूम कब होता है, in the morning, at morning, ये सब बेसिक है, ये बाद में पढ़ देंगे। <coughs> वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। Die in, sorry, deal in और डील विथ। ठीक है, डील इन कब लिखते हैं? देखो डील का मतलब कुछ भी हो, डील इन और डील विथ के मतलब अलग अलग तरीके से निकलेंगे। किसी चीज में व्यापार आप करते हैं, मान लो वो व्यक्ति कुछ इलेक्ट्रॉनिक उपकरण बेचता है, तो उसका व्यापार बताने के लिए हम लिखेंगे deal in. He deals in stationery, इसका मतलब हुआ वो स्टेशनरी का व्यापार करता है, उनके खरीद बेच करता है। ठीक है, डील विथ अ पर्सन, याद रखना डील विथ अ पर्सन ये नेगेटिव सेंस में होता है, किसी के साथ, मैं इसके साथ कैसे डील करूं, how can I deal with. इसके लिए एक और फ्रेजल वर्ब होती है कोप विथ, कोप विथ। ठीक है, कोप विथ और डील विथ का मतलब होता है किसी के साथ कैसे हार्मनी में रहते हुए किसी के साथ कैसे उसको टॉलरेट करना है, उसके साथ काम करना है। तो जनरली एक पर्सन के लिए होता है कोप विथ और डील विथ, सामंजस्य किसी के साथ, पर्सन के साथ बिठाना, और deal in a business, deal in a business, किसी बिजनेस में किसी चीज में व्यापार करते हो तो उसके लिए डील के साथ इन का यूज होता है। तो यहाँ पे डील इन और डील विथ दोनों को क्लियर कर लेना, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, बाकी मैं नेक्स्ट सेशन में आपको और भी चीजें पढ़ा दूंगा, जैसे जितने भी और कंफ्यूजन हमारे दिमाग में हो सकते हैं, डिफर के साथ कौन सा preposition कैसे यूज होना चाहिए, क्या मीनिंग होगा, disgust, quarrel over, quarrel with, thankful to, obliged to, ये मैंने लिखवा दिया था, आप लोग इनको एक बार फिर से देख लो। ठीक है, इनके क्वेश्चंस भी यहाँ पर हैं। Accountable, responsible, liable, answerable to कब होता है, फॉर कब होता है, ये मैं पढ़ा चुका हूं। ठीक है, ये एब्सेंट फ्रॉम वाले सारे preposition हम बाद में देख लेंगे, अमेज्ड, वेक्स्ड एंड एस्टोनिश्ड, ये सारे नेक्स्ट सेशन में लेंगे। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम बाद में ले लेंगे। तो ये आज की जितनी भी चीजें हैं सब याद रखना, ऐसे चार पांच सेशन में fix preposition को कंप्लीट कर देंगे, कंफ्यूजन कोई नहीं रहने देंगे, आप लोगों को याद रखना। ठीक है, thank you for joining the session. Subscribe कर लेना चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है। यूट्यूब पे कमेंट करके हमको बता देना क्या पढ़ना चाहते हैं आगे। सेशन को लाइक जरूर कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको सारे सेशंस के notifications मिलने लग जाएं दोस्तों। So this is all what we have from this session. Thank you. जय हिंद, जय भारत।